हेलो एवरीवन, नमस्ते। review By Priya में आप सभी का फिर से स्वागत है।
Yeah.
तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी movie के बारे में जिसको देखकर आप सच में अकेले बाहर पड़ने की हिम्मत भी नहीं करोगे, क्योंकि ऐसा मेरे साथ हो चुका है। तो आपने ज़िंदगी में कभी तो दो जुड़वा लोगों के बारे में सुना होगा। तो हमारे यहाँ जुड़वा लोग होते हैं, उनके सिर्फ फेसिंग में सिमिलरिटी होती है, पर आपने कई किस्से कहानियों में सुना होगा कि दो जुड़वा लोग ऐसे जुड़े होते हैं कि उनको एक दूसरे की तकलीफें, एक दूसरे का दुख और परेशानियां या फिर पेन सभी उनको रियलाइज़ होता है। तो इसी कॉन्सेप्ट पर बेस एक फिल्म आई है जिसका नाम है blurr. पर उससे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि ये original नहीं है, ये रीमेक है एक Spanish movie का जिसका नाम है Julia's eyes. तो movie के बारे में अगर बात की जाए तो ये movie रिलीज़ हो चुकी है Zee 5 पर और इसकी लीड एक्ट्रेस है tapsee Pannu, जिसने दो जुड़वा बहनों का किरदार निभाया है। तो उनके एक्टिंग के बारे में अगर बात की जाए तो उनकी एक्टिंग इतनी रियल नहीं लगी, थोड़ा सा उनकी एक्टिंग में वो रियल टच आ जाता तो movie में एक अलग ही मज़ा होता। बाकी अगर movie की बात की जाए तो ये movie सच में आपको एक Horror, suspense और थ्रिलर movie का मज़ा दे सकती है। तो movie की कहानी ऐसी है कि दो जुड़वा बहनें होती है। एक बहन अपने पति के साथ सिटी में रहती है और एक बहन एक सिटी के बाहर अकेली रहती है। तो जो बहन सिटी के बाहर रहती है वो अपनी आंखें खो चुकी होती है, वो अंधी होती है और उसका ट्रीटमेंट चल रहा होता है। एक दिन रात को ऐसा होता है कि जो बहन, अ, सिटी में रहती है अपने पति के साथ, उसको रात में अचानक घबराहट महसूस होती है। उसे ऐसा लगता है कि उसे कोई मारने की कोशिश कर रहा है और वो अचानक से घबरा जाती है और वो अपने पति को कहती है कि, अ, शायद मेरी बहन की जान को खतरा है, उसे कुछ हो गया है। वो जल्दी से अपनी बहन के घर पर जाते हैं, अंदर से कोई भी दरवाज़ा नहीं खोलता तो वो खिड़की तोड़कर अंदर घुस जाते हैं। सामने देखते हैं तो क्या उसकी बहन पंखे से लटक रही होती है। तो पुलिस कहती है कि ये सुसाइड का मामला है और एक बहन कहती है कि नहीं, ये मर्डर का मामला है। तो कैसे सुसाइड और मर्डर में ये केस उलझता जाता है और लास्ट में कैसे ये एक साइकोपैथी पर पहुंच जाता है, ये देखने में मज़ा आता है। बाद में जो दूसरी बहन होती है वो भी धीरे-धीरे अंधी होती जाती है और जब वो अंधी होती है तो उसे भी मारने का प्रयास किया जाता है। तो वो कैसे धीरे-धीरे कर कर उस विलन से लड़कर, उस साइकोपैथी से लड़कर उसे बाद में पुलिस के सामने एक्सपोज कर देती है, ये देखने में बहुत ही मज़ा आता है। तो ये movie ऐसी है कि आप, अ, सोचते रह जाओगे कि खूनी कौन है। आप कभी इस पर शक करोगे तो कभी उस पर, कभी इस पर तो कभी इस पर, यही करते करते फिल्म लास्ट में पहुंच जाती है और, और लास्ट में जो खूनी निकलता है उसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। तो सच में movie की स्टोरी बहुत ही ज़बरदस्त है और इसका पूरा क्रेडिट मैं इसकी original फिल्म Julia's eyes को देना चाहूँगी। सच में क्या movie बनाई थी और blurr movie उसका official remake है। तो जल्दी से जाकर Zee 5 पर blurr movie देखिए।
यकीन है आपको ज़रूर ये पसंद आएगी। तो जल्दी से ये movie देखिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको ये movie कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, पर अगले वीडियो में मिलने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम हर रोज़ मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।